नमस्कार। JHARKHAND NMMS अर्थात राष्ट्रीय प्रतिभा खोज परीक्षा 2020-21 के MATHS का SOLVED PAPER यानी हल किया गया प्रश्न पत्र का ये PART-2 वीडियो है। PART-1 वीडियो में हमने पहले 10 प्रश्न अर्थात 71 से लेकर 80 तक नंबर तक के प्रश्नों को हल किया था। अब अगले 10 प्रश्नों अर्थात 81 से लेकर 90 तक के प्रश्नों को हल करने जा रहे हैं। एक बात और बता दूं कि राष्ट्रीय प्रतिभा खोज परीक्षा में गणित के अंतर्गत 20 प्रश्न होते हैं। तो ये देखते हैं 81 नंबर, इक्यासीवां नंबर प्रश्न। यदि 3 सालों के लिए किसी राशि पर वार्षिक 5% की दर से सरल ब्याज 1200 रुपया है, तब उसी राशि पर उसी अवधि हेतु बराबर दर से चक्रवृद्धि ब्याज होगा। हमें निकालना क्या है? चक्रवृद्धि ब्याज। और इसके लिए क्या उपलब्ध कराया गया है सूचना, वो है दर, बराबर दर, तो ये दर है 5%। उसी अवधि, तो अवधि भी दिया हुआ है यहाँ 3 साल। उसी राशि, उसी राशि यानी मूलधन, लेकिन यहाँ मूलधन तो दिया हुआ नहीं है, यहाँ ब्याज दिया हुआ है। तो अब हम ये जो सरल ब्याज के लिए जो सूचनाएं दी गई हैं उसके आधार पर हम मूलधन पहले निकालेंगे और फिर उसी मूलधन का उपयोग चक्रवृद्धि ब्याज निकालने के लिए करेंगे। तो आइए सबसे पहले हम मूलधन निकालते हैं सरल ब्याज के लिए। आ, सरल ब्याज या साधारण ब्याज जो कहें आप आ, के लिए। तो मूलधन का यहाँ फॉर्मूला होता है, सरल ब्याज के लिए मूलधन का फॉर्मूला होता है आ, साधारण ब्याज गुना 100 बटा समय गुना दर। तो यहाँ साधारण ब्याज दिया हुआ है 1200 रुपया और ये 100 गुना 100, समय दिया हुआ है 3 साल और दर है 5। इसे हल करते हैं तो 5 से ये सॉरी 3 से ये 400 बार में कट गया और ये 5 से आ, ये 80 बार में, तो ये आ गया 8000 रुपया।
तो मूलधन हमारा आ गया है आठ सौ रुपया। इसी मूलधन का अब हम प्रयोग करेंगे साधारण चक्रवृद्धि ब्याज निकालने में। तो चक्रवृद्धि ब्याज निकालने के लिए सबसे पहले हम मिश्रधन निकालते हैं और उसका फार्मूला है A equal to P into one plus R by hundred और ये टी। तो ये पी हमारा है आठ हज़ार गुना वन प्लस आर हमारा है पाँच बटा एक सौ और ये समय है तीन साल। तो आ, ये हो गया आठ हज़ार गुना इसे हम भिन्न का जोड़ है इसे करेंगे तो ये हो जाएगा एक सौ पाँच बटा एक सौ और ये घात तीन है अर्थात तीन बार इसे गुना करेंगे तो ये एक सौ पाँच बटा एक सौ गुना एक सौ पाँच बटा एक सौ। अब पाँच से ये ऊपर नीचे इसे काटते हैं तो ये बीस बार में जाएगा, ये इक्कीस बार में। ठीक इसी तरह से इसमें भी होगा बीस और ये इक्कीस, यहाँ भी होगा बीस और ये इक्कीस। अब देखिए यहाँ पर ये सॉरी ये आठ हज़ार है, आठ सौ लिख दिए थे, ये शून्य, ये शून्य, ये शून्य, तीन शून्य है तो यहाँ भी तीन शून्य है, ये कट गया। अब ये देखिए दो, दो, दूना चार, दूना आठ, तो ये आठ भी कट जाएगा इन तीनों से। तो ये इक्वल टू इक्कीस गुना इक्कीस गुना इक्कीस, तो ये कितना आ जा रहा है, तीन बार आप काटते हैं इक्कीस गुना इक्कीस गुना इक्कीस, तो ये आ, आप गुना करके देखेंगे ये आ जाएगा नौ हज़ार दो सौ इकसठ रुपया। तो ये हमारा मिश्रधन आ गया। तो चक्रवृद्धि ब्याज यानी कंपाउंड इंटरेस्ट, इसका फॉर्मूला होता है मिश्रधन घटाओ मूलधन। तो मिश्रधन है नौ हज़ार दो सौ इकसठ रुपया और मूलधन है आठ हज़ार, तो इसे घटाते हैं तो ये आ जाता है एक हज़ार दो सौ इकसठ रुपया। तो ये हमारा चौथा नंबर ऑप्शन सही है। अब क्वेश्चन नंबर एट्टी टू, एक छात्रावास में पचहत्तर छात्रों के लिए चौबीस दिनों के खाद्य का प्रबंध किया गया था। यदि पंद्रह छात्र छात्रावास छोड़ दिए तब कितने दिनों तक खाद्य का प्रबंध होगा? इसे हम एक एक नियम से निकालेंगे। पचहत्तर छात्रों के लिए कितने दिनों का खाद्य प्रबंध है? चौबीस दिनों का।
खाद्य प्रबंध है, सॉरी है। जब पचहत्तर दिनों, पचहत्तर छात्रों के लिए चौबीस दिनों का है तो एक छात्र के लिए, एक छात्र के लिए वही खाद्य प्रबंध कितने दिनों का होगा? ज़्यादा दिन होगा तो ज़्यादा दिन में हम गुना करते हैं, पचहत्तर गुने चौबीस दिनों का खाद्य प्रबंध होगा। तो अब पंद्रह छात्र चले जाते हैं, पचहत्तर में पंद्रह छात्र चले गए तो अब बचे कितने छात्र? साठ छात्र बचे। तो इनके लिए जो खाद्य प्रबंध होगा तो वो कितना होगा? पचहत्तर गुने चौबीस और बटा साठ। तो इसे पंद्रह से काटते हैं, पंद्रह चौके साठ और पंद्रह पचे पचहत्तर और चार से ये छः बार में, तो ये हो गया तीस दिन। तीस दिन का खाद्य प्रबंध है। अब तो ये हमारा कौन सा आंसर है? तीसरा नंबर ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर 83, ए और बी एक साथ किसी काम को 12 दिनों में पूरा कर सकते हैं, बी और सी इसे 20 दिनों में पूरा कर सकते हैं, जबकि सी और ए उसी काम को 15 दिनों में पूरा कर सकते हैं। तो इसे थोड़ा मैं शॉर्ट में बना रहा हूं। ए और बी अगर 12 दिनों में पूरा काम कर सकते हैं तो एक दिन में कितना काम करेंगे? ए और बी एक दिन में, ए और बी द्वारा ए और बी द्वारा एक दिन में किया गया काम, तो एक बटे बारह काम करेंगे एक दिन में। चूंकि बारह दिन में पूरा काम करते हैं, पूरा काम का अर्थ होता है एक काम, तो एक दिन में वो करेंगे एक बटे बारह। ठीक इसी तरह से बी और सी ये भी एक दिन में कितना काम करेंगे, इसे भी हम निकालेंगे एक बटा बीस। ठीक इसी तरह से सी और ए ये एक दिन में कितना काम करेंगे, ये करेंगे एक बटे पंद्रह। तो हम इन ती-, ये जो ए और बी, बी और सी, सी और ए सभी को जोड़ देते हैं, तो ये हो जाएगा ए प्लस बी, यानी ए, ए और बी जोड़ बी और सी जोड़ सी और ए, इनके द्वारा एक दिन में किया गया काम, तो ये हम जोड़ देंगे, एक बटे बारह जोड़ एक बटे बीस जोड़ एक बटे पंद्रह, तो ये इसका एलसीएम हो जाएगा या लसा हो जाएगा हमारा साठ। तो ये हो गया पाँच, बारह पच्चीस साठ और ये तीन और ये चार, तो ये हो गया पाँच और तीन आठ और चार बारह, बारह बटे साठ, बारह बटे साठ अर्थात एक बटे पाँच। तो देखें यहाँ पर A plus B, B plus C और सी प्लस ए, तो यहाँ ए दो बार आ जा रहा है, बी दो बार आ जा रहा है, सी दो बार आ जा रहा है। तो क्या हम इसे इस तरह से लिख सकते हैं, दो गुना A plus B plus C द्वारा एक दिन में किया गया काम एक बटे पाँच, इसलिए A plus B plus C द्वारा एक दिन में किया गया काम एक बटे पाँच और ये दो, कम काम करेंगे एक बटा दस। जब ये दो दो थे तो एक बटे पाँच काम हो रहा था, जब ये एक एक है, सिर्फ एक एक ए है, एक बी है, एक सी है, तो ये पूरा एक दिन में काम करते हैं एक बटे दस। इसलिए ए बी और सी एक साथ एक साथ पूरा काम दस दिनों में करेंगे। तो इसका आंसर होगा दस। और सॉरी, यहाँ पर हमने ऑप्शन नहीं लिखा था, अभी ऑप्शन हम लिख दे रहे हैं फिर से, ये छूट गया था ऑप्शन। आ, इसका ऑप्शन था, पहला नंबर था चौंतीस दिन, आ, दूसरा था पैंतीस दिन और तीसरा था तीस दिन और चौथा था बत्तीस दिन। तो हमने देखा कि आ, हमारा आंसर कौन सा आ गया, सॉरी सॉरी सॉरी, ये थोड़ा सा गलत हो गया है ये ऑप्शन।
आ, इसे मैं सुधार दे रहा हूँ। ये जो ऑप्शन था, आ, ये ऑप्शन था आ, पहला छः दिन, आ, दूसरा नौ दिन, तीसरा दस दिन और चौथा था दस पूर्णांक एक बटा दो दिन। तो हमने देखा कि हमारा आंसर क्या आया, दस दिन। अब ये क्वेश्चन नंबर 84, एक समबहुभुज में प्रत्येक अंतस्थ कोण बहिष्कोण का तीन गुना है, बहुभुज की भुजाओं की संख्या है। तो आ, और इसका जो ऑप्शन है वो है पहला छः, दूसरा आठ, तीसरा दस और चौथा बारह। तो हमें बताना है कि ये कौन सी कितनी भुजाएँ होंगी। समबहुभुज है तो समबहुभुज में आ, ऐसा हो सकता है, समबहुभुज इस तरह का हो सकता है, ये इस तरह का समबहुभुज हो सकता है। आ, इसमें ये थोड़ा बड़ा बना देते हैं, चलिए ये मान लीजिए कि इस तरह का समबहुभुज है। कितनी भुजाएँ हैं ये पता नहीं है अभी, मान लीजिए ये यही समभुज है। तो अगर हम इसे यहाँ पर बढ़ा देते हैं ऐसे, तो यही बहिष्कोण होगा और ये अंतःकोण होगा। तो यहाँ कह रहा है कि प्रत्येक अंतः अंतस्थ कोण यानी ये अंतःकोण बहिष्कोण का तीन गुना होता है। तो हम इसे बहिष्कोण को मान लेंगे x, तो ये हो जाएगा थ्री एक्स, है ना। तो इसे इस तरह से हल करेंगे। मान लिया कि बहिष्कोण बराबर x। तो जो अंतस्थ कोण होगा, अंतस्थ कोण ये हो जाएगा थ्री एक्स। लेकिन जो प्रश्न से या यहाँ पर हम देख रहे हैं, किंतु ये हम देख रहे हैं कि एक रेखा पर आधारित कोण है, एक सरल रेखा पर आधारित कोण है, तो इनका योग कितना होना चाहिए, 180 डिग्री। तो इसे हम जोड़ देते हैं x plus three x बराबर 180 डिग्री। तो ये हमारा आ जाएगा x बराबर 45 डिग्री। तो x का मान हमारा निकल गया है 45 डिग्री, यानी बहिष्कोण हमारा निकल गया है 45 डिग्री। किंतु हम जानते हैं कि किसी भी बहुभुज, किसी भी समबहुभुज, समबहुभुज के बहिष्कोणों का योग ये होता है 360 डिग्री। और ये कोण उतने ही होते हैं जितनी भुजाएँ होती हैं। जैसे यहाँ पर चार भुजा है तो ये एक कोण हो गया बहिष्कोण, ये दूसरा बहिष्कोण, ये तीसरा बहिष्कोण, ये चौथा बहिष्कोण। तो जितने कोण हैं उतने ही भुजाएँ हैं। तो इसलिए समबहुभुज के भुजाओं की संख्या, तो ये 360 में हम 45 से भाग दे देते हैं, तो ये काट के आप देखिए 8 बार आएगा। तो ये संख्या हो गया हमारे 8। अब है 85 नंबर क्वेश्चन, समांतर चतुर्भुज के किन्हीं दो संलग्न कोणों का अर्धक प्रतिच्छेद करता है 30 डिग्री पर, 45 डिग्री पर, 60 डिग्री पर, 90 डिग्री पर। तो इसे देखिए समांतर चतुर्भुज एक बनाते हैं, ये है। तो ये कोण, अच्छा नाम भी दे देते हैं ए बी सी डी। तो ये कोण और ये कोण संलग्न कोण है, और समानांतर चतुर्भुज के संलग्न कोणों का गुण होता है कि इनका योग 180 डिग्री होगा।
तो अब जब इसका हम अर्धक खींचते हैं, अर्धक मतलब आधा कर रहा है, अर्धक का मतलब आधा, ये हो गया इसका अर्धक, तो ये जो भी कोण था उसका ये आधा हो गया। अब इसी तरह से इसका भी अर्धक खींचते हैं तो ये हो गया। तो हम देख रहे हैं कि ये कोण डी और कोण सी, इनका योग 180 था। तो जब ये अर्धक खींच गए, खींचे गए तो ये कोण और ये कोण, इसका योग कितना होगा, 90 डिग्री, आधा हो गया। तो ये तो त्रिभुज बन गया ना, डी सी और इसे मान लीजिए ई है, तो ये एक त्रिभुज है। तो फिर इसका जो कोण बच गया, एक कोण, जब ये दोनों 90 है तो ये कितने का होगा, 90 का होगा, क्योंकि हम जानते हैं कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है। तो हमारा आंसर होगा 90 डिग्री। क्वेश्चन नंबर 86, 5 संतरे 10 रुपया में खरीदे जाते हैं और 6 संतरे 15 रुपये में बेचे जाते हैं, इसका लाभ प्रतिशत है। तो आइए इसे हल करते हैं। 5 संतरे 10 रुपये में खरीदे जाते हैं तो एक संतरे का क्रय मूल्य क्या होगा? एक संतरे का क्रय मूल्य दस बटे पाँच यानी 2 रुपया। उसी तरह से एक संतरे का विक्रय मूल्य कितना होगा? क्योंकि, अ, 6 संतरे का विक्रय मूल्य 15 रुपया है तो एक संतरे हो जाएगा पंद्रह, अ, बटा छः, अर्थात, अ, ये, म, 3 से काट देंगे तो ये पाँच बटा दो रुपया। तो एक संतरे का जो लाभ होगा, वास्तविक लाभ, एक संतरे बेचने में, एक संतरे, अ, बेचने में लाभ, तो ये लाभ हो गया विक्रय मूल्य घटाओ क्रय मूल्य, तो ये लसा हो जाएगा दो पाँच घटाओ ये दो दूनी चार हो गया चार, एक बटा दो रुपया, ये लाभ निकल गया। तो लाभ प्रतिशत क्या होगा? तो इसका फॉर्मूला होता है लाभ बटा, अ, क्रय मूल्य गुना 100। तो लाभ है हमारा एक बटा दो और क्रय मूल्य है 2 रुपया और ये गुना 100, तो ये हो गया एक बटा दो गुना दो गुना एक सौ। आ, तो ये दो दूनी चार और इससे ये काटेंगे तो आ जाएगा 25।
पच्चीस प्रतिशत। तो यह हमारा आंसर, ये चौथा नंबर ऑप्शन है। क्वेश्चन नंबर 87, निम्न में कौन, निम्न में से कौन सा किसी विषम संख्या का वर्ग है? तो हम लोग जानते हैं कि, अ, सम संख्या का वर्ग एक सम संख्या ही होती है और विषम संख्या का वर्ग एक विषम संख्या होती है। तो इस नियम से हम देख रहे हैं कि विषम संख्या का जो वर्ग होगा वो विषम संख्या ही होगा। तो ये कौन सा हमारा ऑप्शन, ऑप्शन होगा? ये, ये, ये तो सम है, ये भी सम है, ये भी सम है। क्वेश्चन नंबर 88, यदि एक इलाके में रहने वाले निवासी के 35% सिख हैं तब पाई चार्ट में सिख समुदाय को, अ, व्यक्त करने के लिए जो केंद्रीय कोण होगा वो क्या होगा? तो, अ, आइए इसे निकालते हैं। केंद्रीय, केंद्रीय कोण, तो ये हो जाएगा पैंतीस बटा एक सौ, चूंकि पैंतीस प्रतिशत है और हमारा जो पूरा कोण होता है तो वो होता है 360 डिग्री। तो ये इससे काटेंगे, अ, ये शून्य, ये शून्य कट गया और पाँच से ये दो बार और ये पाँच से सात बार, फिर ये दो से इसे काटेंगे तो अट्ठारह बार में, तो अट्ठारह सते हो जाएगा एक सौ छब्बीस डिग्री। तो ये हमारा तीसरा नंबर सही है। क्वेश्चन नंबर 89, एक पासे को फेंका जाता है, एक सम, सम संख्या पाने की प्रायिकता यानी प्रोबेबिलिटी क्या है? तो जो पासे में संख्याएँ होती हैं वो होता है क्या, एक दो तीन चार पाँच छः। इसमें सम संख्याएँ कितनी बार होती हैं? एक दो ये तीन, दो चार छः, ये तीन बार आती हैं। तो जो प्रायिकता होगा तो ये तीन बार आती है तो ये तीन हो गया और कुल जो है ये है छः, तो ये तीन बटा छः अर्थात एक बटा दो। तो ये हमारा पहला नंबर है। अब क्वेश्चन नंबर नाइन्टी, वाई अक्ष को दर्शाने वाला समीकरण है। तो ये आ, इसमें हम देखते हैं कि ये किस तरह से होता है। ये आ, थोड़ा बड़ा लिखते हैं। ये हमने एक्स अक्ष खींचा, एक्स अक्ष, और ये होगा वाई अक्ष। ग्राफ में ऐसा ही होता है। तो यहाँ पर ये जो बिंदु है ये शून्य होता है, फिर इधर से वन टू थ्री इस तरह से चलता है, फिर इधर भी निगेटिव हो जाता है, माइनस वन माइनस टू इस तरह से, और यहाँ पर वाई में ये वाई अक्ष है, वाई अक्ष एक दो तीन, और यहाँ ये माइनस एक माइनस दो इस तरह से होता है। तो यहाँ वाई अक्ष को दर्शाना है, यानी ये वाला, ये वाई अक्ष को ही दर्शाना है। तो इसके लिए जो हम कोऑर्डिनेट्स लेंगे, निर्देशांक लेंगे, वो क्या होगा, x बराबर ज़ीरो। ये वाला x में उसका मान क्या होगा, उस बिंदु, वो कौन सा बिंदु होगा, शून्य होगा। तो हमारा ये पहला नंबर आंसर होगा। आशा है कि इन प्रश्नों को आपने इनके हल को अच्छी तरह समझा होगा। हमने कहीं-कहीं पर डिटेल में बताया है ताकि आपको समझ में आए। जब आप परीक्षा देंगे स्कॉलरशिप की तो आप बिल्कुल संक्षेप में लिखेंगे, और यदि यही प्रश्न बोर्ड की परीक्षा में या स्कूल की परीक्षा में आएंगे डिस्क्रिप्टिव में, तो उसे फिर आप डिटेल में लिखेंगे। धन्यवाद।